Hi friends, welcome to Mybasickitchen. तो ये है zero oil and healthy homemade peanut butter. तो आप में से जो भी लोग peanut butter खाना पसंद करते हैं वो ये रेसिपी ज़रूर देखें। तो सबसे पहले आप एक कढ़ाई में अपनी रॉ Peanuts यानी कि कच्ची मूंगफली को भूनने के लिए रख देंगे। दोस्तों peanut butter बनाते समय एक चीज़ का ध्यान रखें कि अगर आपके पास देसी मूंगफली हो यानी कि जो लाल मूंगफली होती है उसका यूज़ करेंगे तो peanut butter बहुत ही अच्छा और सेहतमंद बनता है। ये देखिए ब्राउन स्पॉट्स आने लग गए हैं, इसका मतलब है मूंगफली भुन के तैयार है। तो इसको फिर आप ठंडा होने के लिए किसी फैले हुए बर्तन में निकाल लें। देखिए इस तरीके से। तो ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी और उसके बाद आप देखेंगे कि इसका छिलका बहुत आसानी से उतरने लगेगा। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से उतरने लगा है छिलका। तो सारे छिलके उतार लेंगे हम। दस बारह मूंगफली पे छिलके रह भी जाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब चलते हैं, बात करते हैं ग्राइंड करने की। दोस्तों इसे ग्राइंड करने के लिए आप ग्राइंडर जार ही यूज़ करेंगे। ये ब्लेंडर या मिक्सर में नहीं, ग्राइंडर जार में ही बनाएंगे हम। तो मैंने आपको दोनों तरीके के दिखाए, तो मैं इस टाइप के ग्राइंडर जार में इन सारी मूंगफली को ट्रांसफ़र कर देती हूँ। और दोस्तों जब आप इसे शुरुआत में, अ, मिक्स करेंगे या ग्राइंड करेंगे तो आपको पल्स मोड यूज़ करना है। पल्स मोड पे जब आप छः सात बारी चलाएंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से निकलेगा। ये देखिए मैं आपको कर कर के दिखाऊंगी हर स्टेज पे कि कैसे बनता है peanut butter. तो सबसे पहले ये कुछ ऐसी स्टेज में आ जाएगा, दरदरा सा पिस जाएगा। ये देखिए कुछ ऐसा हो जाएगा ये। फिर मैं दोबारा इसे ढक्कन लगा के और पल्स मोड पे ही दोबारा से करूँगी। उससे पहले दोस्तों मैं इसमें थोड़ा सा हनी डाल रही हूँ। जो बाज़ार से आप peanut butter लाते हैं उस वैसा टेस्ट पाने के लिए आपको इसमें थोड़ा सा हनी डालना होता है और हल्का सा नमक। अगर आप चाहें तो ये दोनों चीज़ें नहीं भी डालें तो भी ये peanut butter काफ़ी टेस्टी बनता है। तो देखिए उसके बाद जब हमने दोबारा से छः सात बारी इसे पल्स मोड पे चलाया तो ये कुछ ऐसा हो गया। देखिए हल्की सी बाइंडिंग आ गई है इसमें। जिन्होंने मेरे peanut लड्डू की रेसिपी देखी होगी उन्होंने ज़रूर देखा होगा कि इसी स्टेज में हम अपने लड्डू बनाते हैं। तो दोस्तों हनी और नमक डालने के बाद मैंने एक बार और से चलाया था इसको। तो ये तीसरी बार मैंने पल्स मोड पे तीन चार बारी चलाया है। ये देखिए अब इसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसका टेक्सचर काफ़ी बटरी हो गया है। दोबारा से करेंगे और अब देखिए इसका टेक्सचर एकदम बदल गया है। तो इसे इस टाइप की कंसिस्टेंसी में लाने में आपको लगभग डेढ़ से दो मिनट लग सकता है, डिपेंड करता है आपके ग्राइंडर जार पे। दोस्तों जब भी आप ये ग्राइंडिंग करें इसे हमेशा खोल खोल के चम्मच से मिक्स करें और देखिए, मैंने चार बारी ये पल्स मोड पे लगभग छः सात बारी चलाया था, हर एक बारी में छः सात बारी, तो मेरा peanut butter बनके बिल्कुल तैयार है। अच्छा दोस्तों, ये जो है थोड़ा सा दरदरा peanut butter है, क्योंकि मुझे थोड़ा क्रंची peanut butter पसंद है। अगर आप लोग चाहें तो इसे एक बार और तीन चार बार चलाएंगे पल्स मोड पे तो एकदम क्रीमी peanut butter बन जाएगा। मैंने इसमें कोई ऑयल नहीं डाला है। हाँ, जो बाज़ार में मिलते हैं वो ज़्यादा क्रीमी होते हैं क्योंकि उसमें थोड़ा सा हाइड्रोजनेटेड फैट यानी कि रिफाइंड ऑयल डाला जाता है। पर दोस्तों, क्योंकि ये हम homemade peanut butter बना रहे हैं तो हमने इसमें ऐसा कुछ भी नहीं डाला है। ये एकदम शुद्ध peanut butter आपके लिए तैयार है। इस रेसिपी को प्लीज़ एक बार ट्राई करें और मुझे बताएं आपको कैसी लगी। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक बार मैं आपको दिखाती हूँ ब्रेड पे स्प्रेड करके कि इसकी स्प्रेडेबिलिटी यानी कि लगाने की क्षमता कैसी है। ये देखिए कितने आसानी से ये इस पर लग रहा है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.